Hello, good evening to all. This is Kuldeep from Exam Select and today we are discussing about the Madhya Pradesh series जो कि हम आज से शुरू कर रहे हैं। Madhya Pradesh सीरीज में हम क्या कवर करेंगे ये देख लेते हैं, इसका जो भी हम जिस तरीके से सीरीज को चलाएंगे उसके बारे में देख लेते हैं। तो ये Madhya Pradesh सीरीज 2021 के लिए होने वाली है और यह सीरीज अपडेटेड होगी, यानी कि जो भी न्यूली डेटा है वो सब कुछ इसमें अपडेट मिलेगा, जैसे कि जो न्यूली मिनिस्टर वगैरह हैं और जो भी न्यूली अपडेशन होता है एनवायरनमेंट में, जो भी पॉलिटी ज्योग्राफी सब में, वो सब कुछ आपको इसमें अपडेट मिलेगा। ये कंप्लीट सिलेबस के लिए होने वाला है, इसमें Madhya Pradesh का कंप्लीट सिलेबस होगा। तो ये सीरीज काफ़ी हेल्पफुल हो जाती है आपके लिए अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें कि Madhya Pradesh मेंशन होता है। Madhya Pradesh सरकार द्वारा जो एग्जाम करवाए जाते हैं उनके लिए तो ये मैंडेटरी हो जाती है आपको पढ़ने के लिए। ये Madhya Pradesh सीरीज आपको मैंडेटरी है, मस्ट है देखना ये आपको, क्योंकि इससे बाहर आपका कोई क्वेश्चन नहीं जाएगा यदि Madhya Pradesh से कुछ भी क्वेश्चन पूछा जाता है। Madhya Pradesh को हम सब्जेक्ट वाइज भी पढ़ेंगे, ओवरव्यू ले, पहले हम इसका ओवरव्यू लेंगे, फिर सब्जेक्ट वाइज पढ़ेंगे, जैसे कि Madhya Pradesh history, polity, geography, economics, ये सारी चीज़ें हम कवर करेंगे सब सब्जेक्ट वाइज। पहले हम Madhya Pradesh का ओवरव्यू लेंगे और आपको ये श्योर होना है कि जो भी ये सीरीज है उसके लेक्चर्स आपको सीरियल वाइज देखने हैं, यानी कि जो लेक्चर फर्स्ट है पहले आपको वो देखना है, फिर सेकंड, थर्ड, फोर्थ ऐसे देखना है, क्योंकि तभी आपका जो भी डाउट है वो क्लियर होगा। हो सकता है कुछ चीज़ें आपको शुरू में समझ में ना आए तो आपको थोड़ा रिपीट कर, रिपीट कर सकते हैं आप कई लेक्चर्स को, जैसे कि ये अपलोडेड रहेंगे हमेशा के लिए और ये फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो जो भी अपलोडेड हैं, जो भी अपलोडेड लेक्चर्स होंगे उनको आ, उनको आप रिपीटेशन में देख सकते हैं, जिससे कि ये आपको काफ़ी अच्छी तरीके से याद हो जाए। तो ये सीरीज आपको मस्ट है देखना, तो आप देख सकते हैं इस सीरीज को। अगर अच्छा लगता है तो आप फीडबैक दे सकते हैं और कमेंट बॉक्स में हमें बता सकते हैं कि ये आपको सीरीज कैसी लग रही है, और यदि आप कोई इसमें इम्प्रूवमेंट चाहते हैं तो वो भी आप हमें बता सकते हैं। So if you are okay then sit relax and let's start the lecture. So now we will discuss about the formation of Madhya Pradesh. अब हम इस Madhya Pradesh के फॉर्मेशन में देखते हैं, जो ओवरव्यू है वो हम ले लेते हैं इस Madhya Pradesh का, फिर हम इसको डिटेल में पढ़ेंगे। जो भी हम फॉर्मेशन ऑफ Madhya Pradesh पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे हम हिस्ट्री में। तो किस तरीके से Madhya Pradesh का गठन हुआ है, किस तरीके से इसका फॉर्मेशन हुआ है, ये सब हम हिस्ट्री में पढ़ेंगे। अभी इसका जो ओवरव्यू लेंगे हम, तो जैसे फॉर्मेशन, फॉर्मेशन कब हुआ था Madhya Pradesh का, ये हुआ था फर्स्ट नवंबर 1956। 1 नवंबर 1956 को Madhya Pradesh का गठन हुआ था, यानी कि इस तारीख को यह भारत यूनियन में सम्मिल-, सम्मिलित किया गया था। जो हमारा इंडियन यूनियन था उसमें इसे सम्मिलित किया गया था फर्स्ट नवंबर 1956 को। तो ये तब एग्जिस्टिंग में आया था। तो ये एग्जिस्टिंग कब से हुआ था? ये हुआ था नवंबर फर्स्ट 2000। मतलब क्या है इसका? इसका मतलब है जो यहाँ पे हमारा Madhya Pradesh यहाँ तक फैला हुआ था, यानी कि जो छत्तीसगढ़ था वो भी Madhya Pradesh में मिला हुआ था, फिर ये अलग हुआ है, इसको अलग किया गया है इस पार्ट को Madhya Pradesh के, जो कि 1 नवंबर 2000 को किया गया है। यानी कि जो Madhya Pradesh को डिवाइड किया गया है वो किया गया है 1 नवंबर 2000 को। अब इस तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि Madhya Pradesh से छत्तीसगढ़ कब अलग हुआ था या फिर छत्तीसगढ़ राज्य कब बना था, तो ये दोनों एक ही डेट है, 1 नवंबर 2000। एस्टैब्लिशमेंट डे कब मनाया जाता है, यानी कि स्थापना दिवस कब मनाया जाता है, तो ये मनाया जाता है फर्स्ट नवंबर को, क्योंकि इसी दिन यह फॉर्म में आया था। हमारा जो Madhya Pradesh है उसका फॉर्मेशन फर्स्ट नवंबर को हुआ था, इसीलिए एस्टैब्लिशमेंट डे यानी कि स्थापना दिवस 1 नवंबर को मनाया जाता है। Madhya Pradesh को Madhya Pradesh का नाम किसने दिया था, यानी कि जो पहले Madhya Pradesh को Madhya Pradesh नहीं बोला जाता था, ये तीन हिस्सों में डिवाइड था, लेकिन इस सारे एरिया को Madhya Pradesh किसने नाम दिया था, तो ये दिया था हमारे former prime minister Shri Pandit Jawaharlal Nehru ने, जो हमारे इंडिपेंडेंस India के प्रधानमंत्री थे, फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर थे जो, उन्होंने Madhya Pradesh को Madhya Pradesh की संज्ञा दी थी। पहले यह तीन हिस्सों में डिवाइड था, वो हम आगे हिस्ट्री में प-, हिस्ट्री में पढ़ेंगे, ज्योग्राफी वगैरह, हम ज्योग्राफी में भी पढ़ेंगे, वो हम कंप्लीट करेंगे Madhya Pradesh को उस समय। अभी हम ओवरव्यू ले रहे हैं, डिटेल में इसके बारे में हम सब कुछ पढ़ेंगे, तो अभी केवल ओवरव्यू ले लेते हैं। अदर नाम क्या क्या है Madhya Pradesh के, अदर नाम क्या क्या है, ये हैं हार्ट ऑफ India, यानी कि जो हार्ट ऑफ India बोला जाता है Madhya Pradesh को, क्यों बोला जाता है, क्योंकि यह जो भारत देश है हमारा, हमारा प्या-, भारत देश है, उसके सेंटर में जो लाई करता है जो स्टेट, वो है Madhya Pradesh. अब Madhya Pradesh अगर सेंटर में लाई करता है तो वो भारत देश का एक तरीके से हार्ट हो जाता है, इसीलिए इसे कहा गया है हार्ट ऑफ India. दूसरा नाम इसे दिया गया है सोया स्टेट। सोया स्टेट यानी कि सोयाबीन। सोयाबीन को सोयाबीन स्टेट क्यों कहा गया है? क्योंकि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा प्रोडक्शन होता है सोयाबीन का, यहाँ पे काफ़ी मात्रा में प्रोड्यूस किया जाता है सोयाबीन, इसीलिए सोया स्टेट कहा गया है। और सोया यहाँ की Madhya Pradesh की राजकीय फसल भी है, तो सोयाबीन राजकीय फसल भी है, इसीलिए सोया स्टेट कहा जाता है Madhya Pradesh को। याद रखिएगा, यदि आपसे पूछा जाता है पूरे भारत में सबसे ज़्यादा मत-, सबसे ज़्यादा सोयाबीन कहाँ उत्पादन होता है या प्रोडक्शन कहाँ पे होता है सोयाबीन का सबसे ज़्यादा, तो ये होता है हमारे Madhya Pradesh में। दूसरा नाम इसे, तीसरा नाम, सॉरी, तीसरा नाम इसे दिया गया है रिवर स्टेट, यानी कि नदियों का मायका। रिवर स्टेट क्यों कहा गया है? हालांकि कई राज्य हैं ऐसे जिनसे बहुत सारी नदियां निकलती हैं, लेकिन इसे रिवर स्टेट कहा गया है क्योंकि यहाँ पे ओरिजिन है, सबसे ज़्यादा नदियों का ओरिजिन है Madhya Pradesh में। यहाँ पे अनूपपुर डिस्ट्रिक्ट है, आपको पता ही होगा, नर्मदा है जो हमारी, ताप्ती वगैरह है, ये सारी नदी जो भी है हमारी ये अनूपपुर डिस्ट्रिक्ट से निकली हैं। और Madhya Pradesh में जो ओरिजिन है नदियों का वो काफ़ी ज़्यादा नदियों का ओरिजिन है। यहाँ से काफ़ी ज़्यादा नदियाँ बनती भी हैं और समुद्र में जाके मिलती भी हैं। हालांकि Madhya Pradesh की, भारत की कई बड़ी नदियों में भी Madhya Pradesh की नदियाँ मिल जाती हैं, लेकिन यदि आपसे पूछा जाए कि ऐसा कौन सा राज्य है जहाँ पे सबसे ज़्यादा नदियों का उद्गम होता है तो वो है Madhya Pradesh. ये आपको याद रखना है। फोर्थ नेम है वो है टाइगर स्टेट। टाइगर स्टेट क्यों कहा गया है? क्योंकि यहाँ पे जो पालपुर कूनो अभ्यारण्य है, यहाँ पे श्योपुर में जो पालपुर कूनो अभ्यारण्य बनाया गया था उसको फिर बाद में राष्ट्रीय उद्यान की उपाधि दी गई है, यानी कि उसको चेंज कर दिया गया है राष्ट्रीय उद्यान में। तो ये जो पालपुर कूनो राष्ट्रीय उद्यान है, यानी कि जो नेशनल पार्क है, इसमें शेरों की संख्या यानी कि टाइगर जो टाइगर्स हैं उनकी संख्या काफ़ी ज़्यादा है। काफ़ी ज़्यादा नंबर में यहाँ पे टाइगर पाए जाते हैं Madhya Pradesh में, और ये पाए जाते हैं पालपुर कूनो में। ये कहाँ से लाए गए हैं? ये लाए गए हैं गुजरात से। गुजरात में कहाँ से लाए गए हैं ये आप मुझे बताएंगे कहाँ से लाए गए हैं। एक काफ़ी अच्छा, काफ़ी बड़ा वहाँ पे रिजर्व है, तो बताइए आप कि वो वहाँ कहाँ से लाए गए हैं। हालांकि आपको याद होगा और नहीं हो तो इसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे, तब आप समझ सकते हैं कि कौन है। अगला जो नाम दिया गया है Madhya Pradesh को वह है लियोपार्ड स्टेट। ये हाल ही में इसको उपाधि मिली है। क्यों मिली है ये उपाधि? हो ये हमारा करंट से आ जाता है क्वेश्चन। करंट हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएगी 2021 में, क्योंकि काफ़ी सारे अपडेशन हुए हैं, काफ़ी ज़्यादा डेटा अपडेट हुआ है। तो लियोपार्ड स्टेट क्यों कहा जाता है? क्योंकि अब Madhya Pradesh में टाइगर ही नहीं बल्कि पूरे भारत में लियोपार्ड भी सबसे ज़्यादा हो गए हैं Madhya Pradesh में। तो याद रखना, आपसे ये क्वेश्चन बहुत चांसेस हैं कि आपको ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि लियोपार्ड स्टेट कौन सा है। तो अभी 2021 में हमारा लियोपार्ड स्टेट है Madhya Pradesh. कैपिटल क्या है हमारे Madhya Pradesh की? यह है Bhopal. Bhopal जो कि Madhya Pradesh के ऑलमोस्ट सेंटर में लोकेटेड है, तो ये यहाँ पे हमारी कैपिटल हो जाती है Madhya Pradesh की Bhopal. अब हम देख लेते हैं Latitude और Longitude. Latitude और Longitude क्या होते हैं, यानी कि अक्षांतर और देशांतर। ये क्या होते हैं हमारे? ये होते हैं कि हमारा जो Madhya Pradesh है वो वर्ल्ड के मैप में डिग्री से, जो भी हमारा वर्ल्ड है वहाँ पे जो भी हम एरिया देखते हैं कि ये कहाँ पे लोकेटेड, वो देखा जाता है डिग्री से। तो ये आप डिग्री समझ सकते हैं, ये डिग्री के हिसाब से हम किसी भी एरिया को लोकेट करते हैं। अब जो 21 degree 6 minute north to 26 degree 30 minute north, ये है Madhya Pradesh का Latitude, यानी कि यहाँ से यहाँ से यहाँ तक ये हमारा नॉर्थ डिग्री का Latitude हो जाता है। यहाँ पे 21 degree 6 minute north to 26 डिग्री 30 मिनट नॉर्थ। ये हो जाती है हमारी यहाँ पे इसकी जो डिस्टेंस है कि 21, 21 डिग्री 6 मिनट से 6 मिनट नॉर्थ से 26 डिग्री 31 मिनट तक इसकी डिस्टेंस है। ये इतनी, इतने दूर तक ये फैला हुआ है। और जो हमारा Longitude होता है वो क्या होता है, वो होता है वेस्ट टू ईस्ट। हालांकि इसे अगर हम वर्ल्डली देखें, अगर ग्लोब के हिसाब से देखें तो ये सारा ईस्ट माना जाएगा, ये भी ईस्ट और ये भी ईस्ट। लेकिन अगर हम Madhya Pradesh को डायरेक्शन के हिसाब से देखते हैं तो ये साउथ, ये नॉर्थ, ये वेस्ट और ये ईस्ट हो जाता है। लेकिन अगर ग्लोब के हिसाब से हम देखते हैं तो ये भी नॉर्थ है, ये भी नॉर्थ है, ये ईस्ट है और ये भी ईस्ट है। तो ये ईस्ट में लाई करता है 74 degree 9 minute east to 82 degree 40 minute east. तो ये देखा हमने अभी फॉर्मेशन, आगे देखते हैं बाकी चीज़ों को। तो अब हम पढ़ेंगे सिंबल ऑफ Madhya Pradesh, यानी कि राजकीय जो चिन्ह है उनके बारे में पढ़ेंगे। Symbol of state symbol of Madhya Pradesh, जो भी स्टेट सिंबल है Madhya Pradesh के उनको देखेंगे, यानी कि जो फेस, जो हमारा रूट है, क्रॉप है, ये सारी कौन कौन सी हैं ये हम देखते हैं। तो एनिमल हमारा कौन सा है, स्टेट एनिमल कौन सा है हमारा, ये है स्वैम्प डियर। इसको बारह सिंगा भी कहते हैं, याद रखिएगा आप, बारह सिंगा भी कहते हैं। यानी कि जो आपने देखे होंगे जो हिरण होता है, जो जिसके जो सींग होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा होते हैं, बारह कहते हैं, बारह होते हैं, इसलिए उसे बारह सिंगा कहते हैं, यानी कि बारह सींगों वाला हिरण। तो ये होता है स्वैम्प डियर एनिमल हमारा स्वैम्प डियर है। बर्ड कौन सी है हमारी, स्टेट बर्ड कौन सी है, ये है पैराडाइज फ्लाई कैचर। याद रखना है आपको, बर्ड कौन सी है, पैराडाइज फ्लाई कैचर। फ्लावर कौन सा है हमारा, कौन सा हमारा राजकीय फूल है, स्टेट फ्लावर कौन सा है, यह है हमारा वाइट लिली। वाइट लिली यानी कि सफ़ेद लिली जो कि हमारी राजकीय फूल है। फ्रूट कौन सा है हमारा, फल कौन सा है, स्टेट फ्रूट है हमारा मैंगो, आम। ये ट्री कौन सा है हमारा, नेशनल स्टेट ट्री कौन सा है हमारा, ये बनियन ट्री यानी कि बरगद का पेड़, तो ये हमारा पेड़ हो जाता है, स्टेट ट्री है हमारा बनियन ट्री। फिश कौन सी है, स्टेट फिश है हमारी महासीर। महासीर मछली अगर आपने देखी है तो ठीक है, वरना आप गूगल कर सकते हैं, समझ सकते हैं कि महासीर मछली कौन सी है, जिससे कि आपको बेटर याद रहेगा। डांस कौन सा है हमारा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं। डांस कौन सा है हमारा, याद रखिएगा, डांस है हमारा राई, जो स्टेट डांस है वो है हमारा राई। और प्ले और ड्रामा, प्ले और ड्रामा कौन सा है, ये है माच। प्ले और ड्रामा क्या होते हैं, जो आपने देखे होंगे थिएटर, पहले थिएटर होते थे, अभी भी होते हैं, लेकिन कई एरिया में बस कुछ ही बचे हैं। तो जो थिएटर होते हैं जिनमें कि ड्रामा किया जाता है, शॉर्ट स्टोरी होती है, वो है हमारी माच। माच हमारा ड्रामा है। स्पोर्ट कौन सा है हमारा, स्टेट स्पोर्ट है हमारा मलखम। मलखम यानी क्या होता है, एक पिलर होता है, या आप मान सकते हैं एक पोल होता है, जिसपे कि जो आर्टिस्ट होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा स्टंट करते हैं।
स्टंट करते हैं, योगा भी करते हैं इस पर। तो अब आप इसे सर्च कीजिएगा, आपको काफ़ी अच्छा लगेगा कि कितने बेहतर स्टंट कर लेते हैं। जो हमारा ट्रेडिशन है वो हमारा किस तरीके से ट्रेडिशन को हमने संजो के रखा है वो आप देख सकते हैं। मलखम क्या होता है, हालांकि आपने हो सकता है सुना ही ना हो इसका नाम, तो आप गूगल जरूर कीजिएगा, इसे देखें कि मलखम कैसा होता है, ये कैसा खेल होता है। क्रॉप कौन सी हमारी स्टेट क्रॉप है? सोयाबीन। सोयाबीन आपको अभी बताया था मैंने पहले कि सोयाबीन क्यों है हमारी स्टेट क्रॉप, क्योंकि सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होता है सोयाबीन का Madhya Pradesh में। पूरे India में Madhya Pradesh में सोयाबीन का सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होता है, इसीलिए स्टेट क्रॉप है सोयाबीन और सोया स्टेट कहा जाता है Madhya Pradesh को इसी कारण से, यही रीजन है। लैंग्वेज कौन सी हमारी स्टेट लैंग्वेज है? हिंदी, यानी कि ये प्रिंसिपल लैंग्वेज, प्रिंसिपल लैंग्वेज हो जाती है। प्रिंसिपल लैंग्वेज क्यों हो जाती है? क्योंकि Madhya Pradesh की जो ज़्यादातर जो लोग हैं, जो पॉपुलेशन है Madhya Pradesh की, they usually talks in Hindi, वो अक्सर हिंदी में बात करते हैं, यानी कि जो ज़्यादातर जो लैंग्वेज है वो हिंदी बोली जाती है मोस्टली पॉपुलेशन के द्वारा। जो मोस्टली पीपल होते हैं वो हिंदी को यूज करते हैं day to day to day routine में। तो ये आपको याद रखना है, प्रिंसिपल लैंग्वेज हिंदी हो जाती है। सॉन्ग कौन सा है हमारा, स्टेट सॉन्ग कौन सा है? यह है हमारा मेरा Madhya Pradesh. मेरा Madhya Pradesh सबका, जो ये आप पढ़ सकते हैं, अच्छा है, काफ़ी अच्छा स्टेट सॉन्ग है ये, आप अगर पढ़ेंगे तो आपको अच्छा लगेगा। ये किसके द्वारा लिखा गया है? यह लिखा गया है महेश श्रीवास्तव द्वारा। महेश श्रीवास्तव ने इसे लिखा है, मेरा Madhya Pradesh is written by Mahesh Srivastava. So sometimes examiner ask this type of question that Mera Madhya Pradesh is written by and the fill in the blanks and you have to choose one of the option. So you have to learn this. Mahesh Srivastava wrote Mera Madhya Pradesh. Emblem क्या है Madhya Pradesh का? एम्बलम यानी कि जो Madhya Pradesh की आप मान सकते हैं सील, जो सील है, यानी कि जो आप India का देखा होगा आपने सहारा का जो लोगो देखा है या एम्बलम बोलते हैं वैसे तो इसे, तो ये Madhya Pradesh का एम्बलम किस तरीके से होता है, इसमें किस किन किन चीज़ों का यूज किया जाता है? इसमें किया जाता है, एक किया जाता है बनियन ट्री का यूज, इसमें राइस की जो पत्तियां होती हैं उनका यूज किया जाता है, वीट की जो पत्तियां होती हैं उनका यूज किया जाता है, इसमें लॉइन भी होता है, और जो 24 लोटस लीव्स होती हैं इसमें, और इसमें होता है आपका अशोक चक्र, ये अशोका के लिए होती हैं। अब आप इसको बनाओगे कैसे, तो ये आप ऐसे समझ सकते हैं, ये कुछ ये हो जाती हैं लोटस लीव्स। यहाँ पे आपका लिखा होता है Madhya Pradesh शासन, यहाँ पे सत्यमेव जयते, फिर ये क्लोज होता है, यहाँ पे होता है बनियन ट्री, यहाँ पे होता है ये शेर होता है यहाँ पे, जो हमारा रुपए में आपने देखा होगा, रुपए में जो सिक्का होता है वन रुपी टू रुपी में, वो जो हेड होता है आपका वो यहाँ पे होता है, और यहाँ राइस और यहाँ वीट होता है। तो ये हमारा स्टेट सिंबल है, स्टेट एम्बलम है, जो कि हम राज, जो हमारा स्टेट सील मान सकते हैं आप। एम्बलम वैसे आपको सील नहीं कह सकते, इसको कहेंगे आप एम्बलम ही। तो ये हमारा इस तरीके से है। इसमें क्वेश्चन बन जाते हैं कि हमारा जो एम्बलम है, स्टेट का एम्बलम है, उसमें हमने किन किन चीज़ों को यूज किया है, कौन कौन से सिंबल हैं जिनको हमने यूज किया है। तो इसमें rice, wheat, twenty four lotus leaves, Ashok, Ashoka lion and banyan tree. तो ये सारी चीज़ें हमने, हम सारी यूज करते हैं अपने एम्बलम को शो करने के लिए। अब आगे हम देखते हैं जो हमारा Madhya Pradesh है उसका विस्तार वगैरह देखते हैं। तो आगे हम कंटिन्यू करते हैं। तो अभी हम देख लेते हैं मैप के द्वारा, मैप से हम समझेंगे Madhya Pradesh में जो बाकी चीज़ें हैं वो क्या-क्या हैं। मैप से आपको काफ़ी आसानी होगी, आप बुक रख सकते हैं, मैप आप खोल के रख सकते हैं। जब भी आपको कोई भी डिस्ट्रिक्ट के बारे में यदि आप पढ़ते हैं तो आप उसे नोट कर सकते हैं कि यह डिस्ट्रिक्ट कहाँ है। मैप से काफ़ी जल्दी याद हो जाती हैं चीज़ें। तो हम मैप से बाकी चीज़ों को देख लेते हैं जो हमारी बची हुई हैं। मैप, रफ मैप बनाएंगे हम, और हो सकता है थोड़ा अच्छा ना बने, माइंड नहीं कीजिएगा, समझने के लिए बनाया जा रहा है मैप केवल, तो आपको समझने में आसानी होगी, ज़्यादा माइंड नहीं करना। काफ़ी रफ मैप बना रहे हैं, हालांकि थोड़ी बहुत प्रैक्टिस हो गई है मैप की तो शेप में तो आ ही जाता है। तो अब हम क्या देखना है हमें इसमें, ये हमारा जो Madhya Pradesh है वो कितने जो स्टेट हैं उनको कवर करता है, यानी कि कितने स्टेटों से हमारा Madhya Pradesh घिरा हुआ है। तो इन कितने स्टेट से घिरा हुआ है, यह घिरा हुआ है पांच स्टेट से। यहाँ पे है यूपी, यहाँ पे आ जाता है छत्तीसगढ़, ये एरिया आ जाता है महाराष्ट्र में, यहाँ पे गुजरात आ जाता है और यहाँ आ जाता है राजस्थान। तो ये हमारा जो स्टेट है वो पांच राज्यों से कवर है। जो हमारे, हमारा Madhya Pradesh है वो पांच राज्यों के बॉर्डर को टच करता है। अब मध्य Madhya Pradesh के जो डिस्ट्रिक्ट हैं उत्तर प्रदेश से, वो कितने डिस्ट्रिक्ट हैं जो उत्तर प्रदेश को टच करते हैं, तो ये करते हैं हमारे थर्टीन। थर्टीन डिस्ट्रिक्ट हमारे यूपी को टच करते हैं। छत्तीसगढ़ के करते हैं हमारे ऑलमोस्ट सिक्स डिस्ट्रिक्ट, सिक्स डिस्ट्रिक्ट हमारे छत्तीसगढ़ को टच करते हैं और महाराष्ट्र को करते हैं हमारे नौ डिस्ट्रिक्ट, यानी कि नाइन जो हमारे जो ज़िले हैं वो महाराष्ट्र को टच करते हैं। गुजरात को टच करते हैं हमारे टू स्टेट्स एंड राजस्थान को करते हैं टेन स्टेट्स। तो ये आपको याद रखना है। यूपी को करते हैं थर्टीन, छत्तीसगढ़ को सिक्स, महाराष्ट्र को नाइन, गुजरात को टू एंड राजस्थान को दस। ये आपको याद रखना है। इन सब के बारे में डिटेल में हम तब पढ़ेंगे जब हम ज्योग्राफी के बारे में पढ़ेंगे, ज्योग्राफी पढ़ेंगे। उसमें क्या पढ़ेंगे हम कि कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट हैं उनके नाम पढ़ेंगे, कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट हैं जो Madhya Pradesh के अन्य राज्यों को टच करते हैं। अब I T C Z, I जो हमारा इंडियन स्टैंडर्ड टाइम है, I S T Indian standard time, इसकी जो लाइन है, जो पहले तो आपको ये पता होना चाहिए जो हमारा I S T है वो है प्लस फाइव थर्टी। तो ये आपको याद रखना है। अगर आपसे पूछ लिया जाता है इंडियन स्टैंडर्ड जो, जो टाइम जोन है वो क्या है, तो ये है प्लस फाइव थर्टी। अब ये हमारा Madhya Pradesh के किस डिस्ट्रिक्ट से पास करती है ये लाइन, ये आपसे पूछा जा सकता है। तो कौन से डिस्ट्रिक्ट से पास करती है आप बता सकते हैं। तो ये अगर नहीं आ रहा हो तो कोई बात नहीं, आप बता सकते हैं, कमेंट बॉक्स में बताएं आप। चलिए, ये करती है हमारी सिंगरौली से, यहाँ से आती है और हल्का सा टच करते हुए पास हो जाती है। यहाँ पे है सिंगरौली, तो ये टच करती है हमारी I S T zone, ये करती है सिंगरौली को, सिंगरौली डिस्ट्रिक्ट को टच करते हुए जा, जा, टच करते हुए जाती है, यानी कि I S T passes through Singrauli. तो ये आपको याद रखना है। अब हम देखते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर होती है जो कि पास करती है, पहले तो आपको याद रखना है tropic of cancer, tropic of cancer world में कितने, कितने देशों से पास करती है? वर्ल्ड में याद रखिए, संसार में कितने देशों से पास करती है? यह करती है अठारह देशों से, eighteen countries, Tropic of Cancer passes through eighteen countries in the world. So this question is very important because ऐसे क्वेश्चन आपको काफ़ी ज़्यादा पूछ लिए जाते हैं जब आपके सिलेबस में वर्ल्ड ज्योग्राफी होती है। अब ट्रॉपिक ऑफ कैंसर India में कितने जो स्टेट हैं उनसे पास होती है, तो यह होती है एट स्टेट से, यानी कि जो एटीन स्टेट हैं, एटीन कंट्री हैं वो होती है वर्ल्ड में, वर्ल्ड में एटीन कंट्री से पास होती है और India में एट स्टेट से पास होती है। Madhya Pradesh में कितने डिस्ट्रिक्ट से पास होती है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर? यह होती है फोर्टीन से। याद रखना है आपको, फोर्टीन डिस्ट्रिक्ट ऐसे हैं जिनसे Madhya Pradesh के ऐसे डिस्ट्रिक्ट हैं जिनसे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास होती है। अब इन ये जो आप देख रहे हैं यहाँ से ऑलमोस्ट थोड़ा नीचे से आती है, जहाँ जो कि रतलाम से होते हुए आती है, यहाँ निकल जाती है। अब आपको ये 14 जो डिस्ट्रिक्ट होते हैं इनको याद करना हो तो एक शॉर्टकट मेथड है, अगर आप कर सकते हैं तो ठीक है, नाम अगर आप डायरेक्टली लर्न कर सकते हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन एक शॉर्ट ट्रिक मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपको बेहतर लगे तो आप उस तरीके से याद कर सकते हैं। तो ये है, तो ये है रउआ राशि भवरा सा दमजब कटनी उमरा सा, यानी कि इनको हम नाम देख लेते हैं कौन कौन से हैं। रा से आ जाता है आपका, ये आप र-, अगर आप इंग्लिश मीडियम से पढ़ रहे हैं तो आप इसे रा को आर मान सकते हैं। आर से आ जाता है हमारा रतलाम, ऊ से आ जाता है उज्जैन, आ से आ जाता है आगर मालवा, रा से आ जाता है राजगढ़, सी से आ जाता है सीहोर, भा से आ जाता है Bhopal, वा से आ जाता है विदिशा, रा से आ जाता है रायसेन, सा से आ जाता है सागर, दम से आ जाता है दमोह, जब से आ जाता है जबलपुर, कटनी ये पूरा ही है, ये कटनी ही बोला जाता है, पूरा आ गया है इसका नाम। उमरा से होता है उमरिया, सा से आता है हमारा, सॉरी ये सा दूसरा वाला है, सिटी वाला सा है, इससे आ जाता है शहडोल, ये जो सा है इससे आ जाता है हमारा शहडोल। तो आप इस तरीके से याद कर सकते हैं, रतलाम, उज्जैन, आगर मालवा, राजगढ़, सीहोर, Bhopal, विदिशा, सागर, दमोह, जबलपुर, कटनी, उमरिया एंड शहडोल। तो ये आपको काफ़ी आसान हो जाएगा अगर आप इस तरीके से याद कर सकते हैं तो ठीक है, अगर आप डायरेक्टली इसे लर्न कर सकते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं, आप उस तरीके से भी कर सकते हैं। तो ये देखा हमने अभी ओवरव्यू Madhya Pradesh का। इस ओवरव्यू को अभी कंटिन्यू करेंगे जिससे कि, जिसमें कि हम पढ़ेंगे अभी जो भी हमारी, अ, पॉलिटिक्स है उसकी जो सीटें होती हैं लोकसभा राज्यसभा, वो बाकी सब पढ़ेंगे। ये जो अपडेटेड, जो अपडेट हुई हैं इस साल वो सब कुछ आपको मेंशन मिलेगा इसमें, जो भी हमारी तहसील हैं, नगर हैं, वो सब कुछ हम अपडेट करके पढ़ेंगे। तो ये, अ, इस आज की video में इतना ही, और अगर आपको ये video पसंद आती है तो आप कंटिन्यू कर सकते हैं इस सीरीज़ को। हालांकि ये video 2021 के लिए बनाई जा रही है तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है आपको देखने के लिए, क्योंकि ये अपडेटेड सीरीज है। एंड आई होप ये लेक्चर आपको काफ़ी पसंद आया होगा, और if you like this lecture then you can continue, and thank you for watching this. Have a good day.